हेलो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं इस session के अंदर। दोस्तों आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि हाल ही में होम मिनिस्ट्री द्वारा एक एडवाइजरी भेजी गई राज्यों को, जिसके तहत उन्होंने कहा कि हम लोगों को प्रिजन के अंदर यानी कि जेलों के अंदर transgender पर्सन को प्रोटेक्ट करना है। तो सवाल उठता है कि ये प्रोटेक्शन की जरूरत क्या है। सवाल यह भी उठता है कि क्या उनका शोषण होता है, होता है तो किस तरीके से होता है। और सवाल यह भी उठता है कि कैसे transgender are the most vulnerable section of the society. इन सारे टॉपिक के ऊपर कंप्लीट डिस्कशन इस लेक्चर के अंदर होने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस session को शुरू करते हैं। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में SRC 10 Telegram group और PathFinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके अलावा SRC 10 टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर रेगुलर current affairs के क्वेश्चन भी आपको मिल जाते हैं, तो इसे ज्वाइन करना मत भूलना। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे दो हिंदू एनालिसिस की क्लास होती है, वहां पर भी आप मेरे साथ में रेगुलरली लाइव जुड़ सकते हो। इतना ही नहीं, अगर आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो वहां पर भी आप मेरे द्वारा पर्सनल गाइडेंस लेने के लिए कोड यूज कर सकते हो SRC ten. SRC ten code का यूज करने के बाद में आप स्क्रीनशॉट मेरे को मेरे टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर भेज सकते हो या फिर वहां पर दिए गए मेरे कॉन्टैक्ट के ऊपर भी भेज सकते हो, जिसके बाद आपको personally one on one guidance मेरे द्वारा मिलेगा, जहां पर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको आपकी तैयारी करना है और टारगेट बेस पे कराऊंगा। अभी ऑफर अवेलेबल है तो जल्दी से जाओ सब्सक्राइब करो। कोड क्या यूज करना है दोस्तों, SRC ten. तो चलिए दोस्तों इस session को शुरू करते हैं। हुआ क्या हुआ यह है कि हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी। रिपोर्ट का नाम था lost identity, transgender person in Indian prison. यह रिपोर्ट निकाली गई थी Commonwealth human right initiative CHRI द्वारा, जिसके अंदर वहां पर यह बताया गया था कि किस तरीके से भारत सरकार के कम रेगुलेशन होने के कारण, पॉलिसी फ्रेमवर्क कम होने के कारण, जेल के अंदर transgender के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर कम होने के कारण किस तरीके से transgender पर्सन का शोषण हो रहा है जेलों के अंदर। जहां पर उन्होंने बताया कि transgender के अंदर, क्योंकि आप देखोगे तो राज्य सरकार हो केंद्र सरकार हो, उनकी तरफ से कोई यूनिफॉर्म मैकेनिज्म या कोई यूनिफॉर्मिटी है ही नहीं, जिसके कारण से ट्रांसजेंडर्स का जो डाटा है वो नॉन यूनिफॉर्म है। कुछ राज्य transgender को अदर्स के रूप में रिकॉग्नाइज करते हैं तो कुछ राज्य transgender को मेल या फीमेल की कैटेगरी में ही डाल देते हैं। आप देखोगे तो 34 में से 9 राज्य और यूनियन टेरिटरी ऐसे हैं जो उनको अदर्स के इसमें डालते हैं, वरना सारे के सारे मेल और फीमेल के इसमें डाल देते हैं। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, आप देखोगे तो राज्य की तरफ से transgender के लिए वो स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं किया जाता है। अलग से मेडिकल पर्सनल्स, अलग से उनके लिए पुलिसकर्मी, वो सब नहीं है। जिस तरीके से महिलाओं के लिए है वो सब ट्रांसजेंडर्स के लिए नहीं है, जिसके कारण से प्रॉब्लम होती है। जैसे मेडिकल फैसिलिटीज का ही मैं एक एग्जांपल देता हूं, तो एक transgender थी जिन्होंने, जिनके ऊपर मर्डर, अटेम्प्ट टू मर्डर का इल्जाम लगा था। जब उनके ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर का इल्जाम लगा तो उन्हें जेल में रखा गया, पर जब वो अरेस्ट हुई उसके जस्ट पहले उन्होंने अपने ब्रेस्ट की सर्जरी कराई थी।
जिस दौरान में उनके जेल में अरेस्ट होने के बाद में कॉम्प्लिकेशन बढ़ने लगे। जब मेडिकल पर्सनल के पास ले जाया गया, he was not trained for a transgender, और उसने एक नॉर्मल पेन किलर दे दी, जिसके कारण से कॉम्प्लिकेशन और बढ़ गए। वाई? क्योंकि वो स्टैंडर्ड जो है transgender के लिए नहीं है। इतना ही नहीं, कोर्ट्स कई बार transgender को अदर्स के रूप में रिकॉग्नाइज करने के बजाय मेल और फीमेल के रूप में कई सारे केसेस में रिकॉग्नाइज कर चुकी है, जिसके कारण से जेलों के अंदर भी मेल और फीमेल के अंदर ही उन्हें रिकॉग्नाइज किया जाता है। जब ऐसा होता है तो वो जो आइडेंटिटी जो उन्होंने खुद से चूज की है, उन्होंने खुद से रिकॉग्नाइज किया है ना कि I am not a male, I am not a female, I am a transgender. वो ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट, वो आइडेंटिटी कहीं ना कहीं लॉस होती है, जिसके कारण से उनके अधिकार जो है वो लॉस हो रहे हैं। इतना ही नहीं, ट्रांसजेंडर्स के लिए क्योंकि पॉलिसी फ्रेमवर्क्स नहीं है, इस कारण से कोई अलग से एकोमोडेशन नहीं है। उन्हें या तो मेल के साथ रहना पड़ता है या फीमेल के साथ। अब एक transgender मेल के बीच में या फीमेल के बीच में कहीं भी रहे, उसे वहां पर आइसोलेटेड रहना पड़ता है, क्योंकि there is a social stigma, जिसके कारण से कई सारे लोग उनसे बातचीत करना पसंद नहीं करते और वो वहां पर रहते हुए भी आइसोलेट हो जाते हैं, जिसके कारण से वो जो अधिकार हैं वो उनके नष्ट हो रहे हैं। इतना ही नहीं, आप देखोगे तो मैं जब प्रिजन की बात कर रहा हूं, जब जेल की बात कर रहा हूं, तो वहां पर मेल प्रिजनर्स ज्यादा हैं। जब मेल प्रिजनर्स ज्यादा हैं तो आप देखोगे तो इन मेल प्रिजनर्स के द्वारा अधिकतर transgender के साथ में सेक्सुअल असॉल्ट जैसी चीजें भी होती हैं, इवन कई बार फिजिकल असॉल्ट भी होता है, कई बार डिग्निटी के अंदर वायलेशन होता है। जैसे कभी भी transgender को रिकॉग्नाइज किया जाता है तो कई बार मेडिकल पर्सन उन्हें कपड़े उतारने के लिए यानी कि स्ट्रिप करने के लिए कहते हैं। ये स्ट्रिप प्राइवेट जगह पे होना चाहिए क्योंकि there is a right to privacy, पर क्योंकि कोई रेगुलेशन नहीं है, क्योंकि कोई पॉलिसी नहीं है, इस कारण से सबके सामने ही स्ट्रिप करने के लिए कह दिया जाता है, जिसके कारण से वो जो डिग्निटी है वो कहीं ना कहीं वॉयलेट होती है, वो जो बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं वो कहीं ना कहीं वॉयलेट होती है, क्योंकि जेल के अंदर वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है जिसके कारण से उनके ह्यूमन राइट्स का वायलेशन होता है। जैसे कि सेपरेट टॉयलेट नहीं है ट्रांसजेंडर्स के लिए, तो वहां पर भी आप देखोगे तो उनके राइट्स का जो है वो वायलेशन हो रहा है। वहीं पुलिसकर्मी, मेडिकल पर्सनल जो जेल के अंदर अवेलेबल हैं, उनकी ना तो ट्रेनिंग हुई है ना ही वो अवेयर है about the programs of right of transgenders. ये सारी दिक्कतें प्रिजन के अंदर ट्रांसजेंडर्स को झेलनी पड़ती है, ताकि उनको इन सारे राइट्स मिले, ताकि इन सारे शोषणों से उनको प्रोटेक्शन मिले। इस कारण से हाल ही में गृह मंत्रालय द्वारा र-, राज्यों को और यूनियन टेरिटरी को एक एडवाइजरी भेजी गई है जहां पर यह कहा गया है कि transgender की प्राइवेसी, डिग्निटी को मेंटेन किया जाए इन प्रिजन एज वेल। जहां पर कुछ एडवाइजरी में कुछ बताया गया है राज्यों को कि आपको ये ये करना है। सबसे पहली चीज जो करना है वो ये करना है कि एक separate accommodation, separate ward, separate enclosures इन transgender के लोगों को देना है, ताकि वो ना मेल के साथ रहे ना फीमेल के साथ रहे, वो अपने साथ रहे, ताकि उनका शोषण जो है वो कम हो। बट जब उनको सेपरेट वार्ड दिया जाए, जब उनको सेपरेट इंक्लोजर दिया जाए, तो ये भी ध्यान रखा जाए कि उन वो लोग कंप्लीटली आइसोलेट नहीं हो जाए बाकी सारे लोगों से, मेल फीमेल से, उनके साथ में भी बातचीत जो है वो होती रहनी चाहिए। अगर वो बातचीत नहीं होगी, अगर वो कांटेक्ट नहीं होगा, अगर उन्हें एक तरफ अलग से रखा जाएगा और वो आइसोलेटेड रहेंगे, तो समाज में एक स्टिग्मा क्रिएट हो जाएगा कि क्योंकि जेल में भी इन्हें अलग रखा जाता है तो समाज में भी हमें अलग रखना चाहिए। वो स्टिग्मा क्रिएट ना हो, इस चीज का भी ध्यान रखने को राज्यों ने कहा। इतना ही नहीं, जो अकोमोडेशन दिया जाएगा transgender को, उनको उनकी आइडेंटिटी के आधार पर दिया जाए। और जब जेल के अंदर एक डाटा क्रिएट किया जाता है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, चाहे वो मैनुअल हो, चाहे वो रजिस्टर में हो, हर एक जगह पे मेल फीमेल के साथ में एक अदर्स की कैटेगरी रहे और इन्हें अदर्स की कैटेगरी में डाला जाए, because they recognise themselves as a beautiful concept, जहां पर वो अपने आप को transgender के रूप में रिकॉग्नाइज करते हैं। वो कहते हैं कि मैं मेल नहीं हूं, मैं फीमेल नहीं हूं, मैं transgender हूं, तो राज्य को उनको रिकॉग्नाइज करने में क्या दिक्कत है, इस कारण से उन्हें रिकॉग्नाइज किया जाए। नॉट जस्ट दिस, यहां पर यह भी कहा है कि अकॉर्डेंस विद देयर जेंडर, जैसा उनका जेंडर है उसके अनुसार उनको सुटेबल अकोमोडेशन दिया जाए। एक व्यक्ति के पास में अधिकार है कि वो अपने जेंडर को खुद रिकॉग्नाइज कर सकता है, चाहे वो मेल करे तो मेल करे, वो फीमेल करे तो फीमेल करे, और वो transgender करे तो transgender करे। हर एक के पास में सेल्फ परसीव्ड जेंडर आइडेंटिटी का अधिकार है। According to the transgender person protection of right act 2019, तो उसके तहत उनको ये अधिकार जेलों के अंदर भी मिलना चाहिए कि वो अपने आप को रिकॉग्नाइज कर पाए, उनकी आइडेंटिटी जो है वो प्रोटेक्टेड रहे, और उनकी आइडेंटिटी को हर जगह प्रोटेक्ट करने के लिए, चाहे वो जेल हो, चाहे वो मेडिकल एग्जामिनेशन हो, चाहे वो सर्च हो, चाहे वो लॉजिंग हो, चाहे वो क्लोथिंग ट्रीटमेंट हो, या फिर कोई केयर हो, इन सारी जगहों पर उनकी आइडेंटिटी प्रोटेक्ट होनी चाहिए जेल में। क्योंकि जेल में एक ही जगह नहीं है जहां पर वो रहने वाले हैं। कई बार वो मेडिकल फैसिलिटीज में जाएंगे, कई बार उनको दूसरी केयर्स के लिए भेजा जाएगा, तो कई बार उनको लॉजिंग वगैरह के लिए, क्लोथिंग वगैरह के लिए, इन सारी जगहों पर उनकी डिग्निटी मेंटेन रहनी चाहिए, उनको वो रिकग्निशन मिलना चाहिए। जिसके बाद में ये कहा गया है कि जेल ऑफिशियल नेशनल पोर्टल के ऊपर transgender को अप्लाई कराए, रजिस्टर कराए, ताकि हर जगह पे ये रिकॉग्नाइज रहे कि नहीं, दे आर द ट्रांसजेंडर्स।
ताकि उनकी आइडेंटिटीज जो है वो मेंटेन रहे। नॉट जस्ट दिस, आप देखोगे तो मेडिकल प्रोफेशनल्स और पैरामेडिक लोग जब सर्च करें कि if there is a person is he transgender और नॉट, उसके लिए कई बार स्ट्रिप भी कराना पड़ता है। तो अगर स्ट्रिप कराया जा रहा है तो या तो प्राइवेट रूम में कराया जाए या फिर there should be a partition जहां पर बाकी लोग उन्हें ना देखें, ताकि उनकी डिग्निटी जो है वो मेंटेन रहे। इतना ही नहीं, प्रिजन के अंदर जो मेडिकल ऑफिसर्स हैं वो इस तरीके से ट्रेंड होने चाहिए कि वो सेंसिटाइज रहें transgender की तरफ। जितने भी ऑफिशियल्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, जितने भी पुलिसकर्मी हैं, उनके अंदर भी एक फीलिंग होनी चाहिए transgender के सेंसिटिविटी को लेकर। इतना ही नहीं, transgender के लिए सेपरेट बाथरूम्स जो है वो अवेलेबल होना चाहिए। transgender दो प्रकार के हैं, there is a trans man, there is a trans woman as well. ये दोनों अपने आप में अलग हैं। अगर ये दोनों अपने आप में अलग हैं तो इन लोगों के लिए अलग-अलग वॉशरूम जो है वो अवेलेबल होना चाहिए। इतना ही नहीं, transgender person protection of right act 2019 जो है वो transgender को प्रोटेक्ट करने की बात करता है, उनको एक सेपरेट आइडेंटिटी देने की भी बात करता है। तो हम लोग उसकी भी बात कर लेते हैं कि ये एक्ट क्या है। तो ये एक्ट कहता है कि अगर मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास में एक transgender जाए और वो प्रूव कर दे कि yes I am a transgender, उस वो अपनी आइडेंटिटी ऑलरेडी बता दे मजिस्ट्रेट को, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को। अगर कोई व्यक्ति अपने जेंडर को खुद सेल्फ परस्यू भी करना चाहता है, वो बताना चाहता है कि नहीं मेरा जेंडर ना मेल है ना फीमेल है, I am a transgender, और वो अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को जाके ये बताता है तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उसे जेंडर का सर्टिफिकेट देता है, और वो जो जेंडर के सर्टिफिकेट है उसके आधार पर उन्हें वेलफेयर स्कीम जो है वो मिल पाती है, जैसे कि स्माइल अभी चलाया है। इतना ही नहीं, आप देखोगे तो इसी एक्ट के अंदर यह भी कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति अपने जेंडर को चेंज करता है, मान लो transgender से किसी और फिक्स जेंडर के अंदर वो जा रहा है या फिर किसी और जेंडर से transgender के अंदर कोई आ रहा है, ऐसे केस में भी उसे मेडिकल ऑफिशियल से सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा जिसने उसे जेंडर को चेंज किया। उस सर्टिफिकेट को मजिस्ट्रेट को दिखाया, जिसके बाद में उसके सर्टिफिकेट के अंदर जिस तरीके से उसके जेंडर में बदलाव हुए हैं उस तरीके के बदलाव जो है वो हो जाए, ताकि उनकी आइडेंटिटी के अनुसार उन्हें वेलफेयर स्कीम्स जो है वो मिल पाए। बट सवाल उठता है कि ट्रांसजेंडर्स को इतनी सारी प्रोटेक्शंस हाल ही में क्यों दी जा रही है? क्योंकि transgender are the most vulnerable section of the society. Why? क्योंकि आप मेरी बात फील करना, क्या होता है कि फैमिली के अंदर, घरों के अंदर, समाज के अंदर एक स्टिग्मा बना हुआ है, जहां पर एक बाइनरी सिस्टम है कि there is a male, there is a female, there is a black, there is a white, there is no grey.
जहां पर एक स्टिग्मा बना हुआ है कि transgender अगर घर में जन्म ले लेता है तो पेरेंट्स ही उसे रिकॉग्नाइज करने से मना कर देते हैं। पहले में तो उसको डांटते हैं कि ऐसे हरकतें ना किया करो, वैसी हरकतें ना किया करो, और जब वो नहीं करता तो उसे एक्सेप्ट करने से मना कर देते हैं। जब ऐसा होता है तो कई बार ना उनको एजुकेशन मिल पाती है, ना उनको वो केयर मिल पाती है। जब एजुकेशन और केयर नहीं मिल पाती तो उसके बाद में उनको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पाता। जब एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पाता तो वो प्रोटेक्शन उनको नहीं मिलती। नॉट जस्ट दिस, वो अपने लिए खुद कमाने के लिए सक्षम नहीं रह पाते, वाइट कॉलर जॉब्स वगैरह वो सब नहीं ले पाते, जिसके कारण से कई बार उन्हें ट्रेन के अंदर बेगार भी करना पड़ता है। But all this is because of what? क्या उसके अंदर उनकी कोई गलती है? नहीं। It is just a creation of a god, a beautiful creation of a god, but due to the stigma of the society they are getting vulnerable. और हम लोग कहते हैं कि दिस ट्रांसजेंडर्स की दुआ बहुत लगती है, पर दिक्कत यह है साहब कि कल तक जो दुआ दिया करते थे आज उन्हें दया की जरूरत पड़ गई है। तो ऐसी कंडीशन में as they are the one of the most vulnerable section of the society, इस कारण से सरकार स्टेप्स ले रही है ताकि उन ट्रांसजेंडर्स को रिकॉग्नाइज किया जा पाए, उनकी आइडेंटिटी को रिकॉग्नाइज किया जा पाए, ताकि उनको उनके अधिकार मिले, वो बेसिक ह्यूमन राइट मिले जो मिलना चाहिए। दोस्तों आज के लिए इतना ही। That's all from my side, thank you and have a nice day. पर अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो नीचे लाइक वाला बटन दब जाना चाहिए और चैनल को सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। अगर Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप कोड यूज कर सकते हो S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद में आपको Unacademy के ऊपर डायरेक्ट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अभी ऑफर अवेलेबल है जहां पर अट्ठारह महीने के कॉम्बो सब्सक्रिप्शन के ऊपर सिक्सटी थ्री थाउजेंड तक का ये पड़ने वाला है उन्नीस जनवरी तक। तो जल्दी से जाओ सब्सक्राइब करो। कोड क्या यूज करना है एस आर सी टेन। इस सब्सक्रिप्शन से होगा क्या, इस सब्सक्रिप्शन में क्या है खास? इस सब्सक्रिप्शन की वजह से आपकी प्रिपरेशन जो है वो बेहतर नहीं, वो बेस्ट होगी। क्यों? क्योंकि आप एक चीज देख पाते हो कि इंडिया के कई सारे एजुकेटर जो पहले किसी और प्लेटफॉर्म पर पढ़ाया करते थे ऑनलाइन, तो पहले कई सारे ऐसे एजुकेटर थे जो ऑफलाइन पढ़ाया करते थे, जो आपके भी फेवरेट थे, आज वो Unacademy पे है। वाई? क्योंकि जहां पर जो बेस्ट है आज वो Unacademy पे है। तो Unacademy आप लोगों के लिए बेस्ट लेके आता है। तो आपको अपने लिए कौन सा प्लेटफॉर्म चुनना है, वही चुनना है जहां पर आपको बेस्ट मिले, और वो बेस्ट आपको Unacademy में मिलेगा जहां पर आपकी प्रिपरेशन बेहतर नहीं बेस्ट होगी, जहां पर आप प्लस और आइकनिक दो सब्सक्रिप्शन के फायदे उठा सकते हो। इन दोनों में अंतर क्या है? प्लस के अंदर आपको एजुकेटर से पढ़ने का मौका, टेस्ट सीरीज, नोट्स, किताबें सब कुछ मिलती हैं, पर वन ऑन वन मेंटरशिप नहीं मिलती। अगर आपको वन ऑन वन मेंटरशिप चाहिए, वो डेली क्वेश्चन और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करना है, तो आप आइकनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। और इन सब्सक्रिप्शन के अंदर जब आप कोड यूज करते हो एस आर सी टेन, और उसके बाद में आप चाहे प्लस का सब्सक्रिप्शन लो, आप चाहे आइकनिक का सब्सक्रिप्शन लो, आपको मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।